नमस्कार। आज का हमारा विषय इस सत्संग का है आरती। अच्छा, आरती बोलते ही आपके मन में आता होगा, बचपन से देखते हैं, आ, देखते आए हैं हम लोग पूजा। पूजा पद्धति के अंदर आरती एक, एक जरूरी एक विधि होती ही है हमेशा। कोई भी पूजा हो रहा है, वहां पे एक समय आता है जब जो पंडित जी जो पूजा कर रहे हैं, जो पौरोहित्य कर रहे हैं, पुरोहित जो आए हैं, वो अचानक खड़े होकर घंटी वंटी लेकर ये सब कर कर जो देवी देविता देवी देवता जिनका भी वो आराधना कर रहे हैं, उपासना कर रहे हैं, वहां पर वो खड़े होकर और कुछ हद तक नाचते नाचते अपने सारा सारा शरीर को हिलाकर वो अपने भक्ति को प्रकट करते हैं, अपना भक्ति भाव को या अपने आराधना की, की जो विधि है उसको रूप देते हैं। सारे शरीर और अपना सारा जो एनर्जी को कुछ क्रियात्मक कर लेते हैं। तो ये जो क्रियात्मक जो पूजा पद्धति होती है, इसी को हम लोग आरती कहते हैं। सत्संग में अक्सर देखा जाता है, कोई भी पूजा तो सत्संग ही है। देखिए, पूजा हम लोग कह रहे हैं, ये कोई हिंदू धर्म की बात ही नहीं है। हर धर्म के अंदर पूजा यानी किस, किसी ना किसी तरह से आप जिनको भी ईश्वर मानते हैं, वो अल्लाह हो, गॉड हो, चाहे कोई भी जो आप जिनको सर्वशक्तिमान मानते हैं, जिस धर्म में, जिस नाम से भी उनको पुकारते हैं, उनके, उनके समर, उनके तरफ समर्पित होकर जब आप अपने आप को एकत्रित करके, सिर्फ अकेले में नहीं, कुछ एक ग्रुप यानी कुछ समूह एक साथ कुछ लोग मिलकर कुछ भी करते हैं तो इसको सत्संग माना जा सकता है। तो ये, ये क्लियर हो गया कि सत्संग जो, जो शब्द हम व्यवहार करते हैं और कर रहे हैं, ये कोई भी एक धर्म की बात नहीं है। वैसे आप हर धर्म को अच्छा से गहराई से समझ के देखिए, उसमें किसी ना किसी तरह से सत्संग का कोई प्रथा होगा। सत्संग यानी एक साथ मिलकर, एक समूह में, अकेले में नहीं, एक साथ मिलकर आराधना करना, उपासना करना, अपने आप को हर कोई मिलकर एक साथ समर्पित हो जाना। किसके ऊपर समर्पित हो जाना, किसके पास समर्पित हो जाना, जैसा, जैसा मैंने कहा कि जिसको भी या जिस, जिसको मतलब कोई वो मनुष्य हो, कोई रूप हो, कोई, कोई मूर्ति हो, ऐसी, ऐसी जरूरत नहीं है। ये कोई शक्ति हो, कोई शक्ति ना हो, इनका कोई रूप शक्ति कुछ ना हो, संपूर्ण तरह से अनिर्वचनीय हो, ये भी माना गया है। जो सनातन धर्म है, इसमें तो कहा जाता है अनिर्वचनीय, जिसको भी आप वचन दे सकते हैं, कोई नाम दे सकते हैं, वही वो शक्ति नहीं है। अगर नाम दे सकते हैं तो वो वो शक्ति, वो अपार शक्ति, सनातन शक्ति नहीं है। सनातन शक्ति वही है जो अनिर्वचनीय है, जिसका, जिसको हम किसी तरह से कोई कोई भी रूप, कोई भी प्रतीक नहीं दे सकते। तो चाहे आप इसको आज चाहे उन शक्ति का, उन, उसी शक्ति का कोई प्रतीक रूप ले, उस प्रतीक को आप कोई भी नाम दे, अल्लाह दे या ईश्वर दे या कोई मूर्ति दे, कुछ भी दे, तो इस, इसकी आराधना में इसके पास जब आप समर्पित हो जाते हैं एक साथ मिलकर, और इस समर्पण का प्रथा में जब आप हर किसी का शरीर, उसका प्राण शक्ति और उसका मन चित्त सारा कुछ समा जाता है, तभी हम उसको आरती बोलते हैं। तो फिर से आप देखिए, हर धर्म में ऐसा कोई ना कोई ऐसा प्रथा होता ही है, नाम अलग अलग व्यवहार होता है। तो कर्मयोग फॉर ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का जो ये फिट फॉर लाइफ प्रोग्राम है, इसमें भी इसीलिए हम आरती का एक रूप लेके आए हैं हमारे अनुशीलन अनुशीलन विधि के अंदर। हम जो अनुशीलन करते हैं, यानी हर रोज जो प्रैक्टिस करते हैं, जो साधना का पद्धति बनाए हैं, इसका जो डिजाइन है, इसके अंदर आरती का एक बहुत अहम भूमिका रखा गया है। तो स्टैमीफ़्लेक्स आरती जो है, ये आरती हम सप्ताह में तीन दिन करते हैं, यानी प्राणलीला उपासना, ये जो सत्संग, ये हर रोज उपास, प्राणलीला उपासना रोज होती है और उसके बाद ये सत्संग होती है। तो इस, लेकिन स्टैमीफ़्लेक्स आरती जो है, ये साधारण तरह से हम सूर्यास्त के बाद करते हैं। सूर्योदय के बाद की जो साधना है उसमें प्राणलीला है, सूर्यास्त के बाद की जो साधना है उसमें एक दिन स्टैमीफ़्लेक्स आरती, एक दिन शक्ति स्ट्रेच आराधना, यही हमारा चलता है। तो आरती जो करते हैं, इसको समझने के लिए एक चीज पे मैं आपका ध्यान आकर्षण करना चाहूंगा, ये आरती शब्द के ऊपर। आरती शब्द कहां से आ रहा है? तो इसमें हम संस्कृत में चले जाएंगे तो देखा जाएगा। अच्छा, उसके पहले एक चीज और कह देते हैं कि ये आरती सिर्फ धर्म की ही बात नहीं है। आप जिम में जाइए, आप एरोबिक कहीं पे एक्सरसाइज हो रहा है, लोग अपना शरीर मन स्वस्थ रखने के लिए आजकल के जितने भी अलग अलग पद्धतियां हैं, जिम में जाके लोग एक्सरसाइज करते हैं, एरोबिक्स करते हैं, कैलिस्थेनिक्स का एक प्रथा है, स्पोर्ट्स में आप देखिए, डांस, कहीं पर भी देखिए, ये थिएटर जो करता है वो भी अपने आप को फिट रखने के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है। ये सब में ऐसे आरती टाइप का एक कुछ आ ही जाता है। तो ये आरती है क्या? अरीनंग त्रायते, ये दो शब्दों से ये आ रहा है। अभी फिर से मैं कह रहा हूँ कि हर चीज जो मैं कहता हूँ वो ये इस हिसाब से नहीं कहता हूँ कि यही अंतिम अंतिम शब्द है या अंतिम चीज है। ये एक शुरुआती चीज है। मैं ये कह रहा हूँ यहाँ से आप शुरू कीजिए और मतलब निकालिए। और इसका ये भी मतलब नहीं कि इसके किसी और तरीके से हम आरती के आरती के अर्थ पर नहीं पहुँच सकते। आप हजारों तरह से पहुँच सकते हैं। मैं एक मानचित्र बता रहा हूँ जिसके तरह से आप आरती को समझ सकते हैं। तो अरिनम त्रायते, अरि अरि शब्द का मतलब होता है शत्रु यानी एनिमी, और त्रायते आता है त्राण से। ये त्राण कहाँ पे हमको दिखता है? त्राण देखिए, मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री का एक त्राण तहबिल होता है, मतलब उनका रिलीफ फंड, मतलब रिलीफ देना या बचाना। तो कहीं कहीं बाढ़ आ गया, कहीं कोई बड़ा महामारी आ गया, उससे बचाने के लिए जो फंड है इसको कहते हैं रिलीफ फंड या त्राण तहबिल। तो ये त्राण मतलब रिलीफ, किसी चीज से, किसी प्रॉब्लम से रिहाई, रिहात। तो ये रिहाई या बच, बचाना, बचने का जो को, का जो सिलसिला है इसको कहते हैं त्राण। इसको आ, और जगह भी हम देखते हैं। भगवत गीता में का जो सबसे अहम एक श्लोक है उसमें कहा जाता है, कहा जाता है परित्राणाय साधु नाम विनाशाय च दुष्कृताम, यानी जो साधु मतलब सतमंगल में सुंदर जो भी है उसको परित्राण, उसका, उसको बचाने के लिए, उसको रिहाई देने के लिए, और विनाशाय च दुष्कृताम, जो दुष्कृतकारी है, जो, जो मंगलमय नहीं है, जो सुंदर नहीं है, जो सत्य नहीं है, ऐसे चीजों की विनाश करने के लिए और जो साधु है इसको बचाने के लिए मेरा आविर्भाव होगा युग युग में। यही भगवान श्री कृष्ण कहते हैं। तो वहाँ पर भी हम देख रहे हैं परित्राण, त्राण, त्राण यानी रिलीफ, बचाना। तो ये त्राण आ गया बचाने को। तो और अरि मतलब शत्रु, शत्रु से बचने का जो उपाय है यही आता है आरती में। अब प्रश्न रहता है ये शत्रु की बात कर रहे हैं तो ये कौन सी शत्रु है? ये क्या हमारा देश का शत्रु है या हमारा परिवार का शत्रु है? क्या परिवार के अंदर ही भाई भाई के अंदर झगड़ा होता है तो एक भाई दूसरा भाई का शत्रु बन जाता है, तो ये, ये वो शत्रु की बात हो रही है। या एक देखते हैं कि बहुत प्रेम लगन से शादी होती है, उसके बाद कहीं एक, एक मियाँ बीबी के अंदर झगड़ा शुरू होता है, वो डाइवोर्स करने में तुले हुए होते हैं, लगता है कि एक दूसरे के शत्रु बन गए हैं, इन शत्रु की बात हो रही है। या छोटे बच्चों में झगड़ा होता है, वो भी समझता है वो मेरा एनिमी है, शत्रु है, वो ये मेरा बेस्ट फ्रेंड है और वो मेरा, उससे मेरा झगड़ा है, वो है ना मेरा एनिमी है। तो ये कोई दो टीम के सपोर्टर्स हैं जो फुटबॉल खेल रहे हैं, एक विनोदन की चीज़ है, लेकिन उसमें भी हम देखते हैं ये टीम उस टीम के सपोर्ट, इस टीम के सपोर्टर उस टीम के सपोर्टर के साथ भिड़ गए। पॉलिटिकल पार्टीज में हम देखते हैं दो नेता है, दोनों देश को चला रहे हैं, मकसद एक ही है, लोगों का सेवा करना, देश को चलाना, लेकिन एक पार्टी दूसरा पार्टी के साथ विरोध, ये विरोध जहाँ तक जाके पहुँचता है लगता है कि दोनों एक दूसरे के शत्रु हैं। कहीं तो एक देश के अंदर एक राज्य दूसरे राज्य के साथ शत्रुता होती है, क्योंकि दोनों के नेता दो अलग-अलग आइडियोलॉजी, दो विश्वास की तरफ से आ रहे हैं। कहीं एक ही देश में एक राज्य है और एक केंद्र है, राज्य और केंद्र के बीच में हम देखते हैं शत्रुता, विरोध ऐसा जगह पहुँच गया कि एक दूसरे को शत्रु मानते हैं, हमेशा झगड़ते हैं। तो ये सब जो बातें हैं, ये, ये क्या ये शत्रुता का प्रतीक है? क्या यही हमारा एनिमिटी है? तो हमको एक चीज इसमें से दिख रहा है कि शत्रु बड़ा डायनामिक है, कहीं भी हो सकता है। ऐसा नहीं कि मेरे बाहर ही शत्रु है, एक देश के अंदर, देश के अंदर के लोगों के बीच में शत्रु है, एक पार्टी के अंदर, एक दल के अंदर, दल के अंदर लोगों का शत्रु है, एक परिवार के अंदर, परिवार के अंदर जो है उनके बीच में शत्रुता आ गया। तो इससे यह समझ में आता है कि शत्रु भाव कहीं पर भी हो सकता है। तो ये जो जिसको मैं मैं कहता हूं, ये जो मैं हूं, मानिए जो मेरा नाम सौरभ है तो मैं सौरभ जिसको मानता हूं, आप में से हर कोई अपने आप को जो मानते हैं, ये तन प्राण मन चित्त से बना हुआ ये जो जो शरीर, मन, शक्ति और चित्त, इससे बना हुआ ये जो मैंपन है, अपनापन है, सेल्फ अंग्रेजी में कहते हैं, इसके अंदर कौन सा शत्रु छुपा हुआ है? तो इसमें झांक कर देखेंगे तो कई शत्रु हमको शत्रु देखने को मिलेंगे आपको। जैसे आपके अंदर द्वेष है, राग है, क्रोध है, ईर्ष्या है, जलन, ईर्ष्या, एक दूसरे से जलन होता है, काम भाव है, कामुकता है, ये सारी चीजें जो हैं ये सब हम जानते हैं कहीं ना कहीं ऐन मौके पर हमें नीचे गिरा देता है। तो ये हमारा शत्रु हो गया। शास्त्र में भी इसका बहुत, इन, इन चीजों का बहुत जिक्र है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, ये, ये ऐसे द्वेष, राग, लोभ, ये, ये सारी चीजों का बहुत जिक्र किया गया है कि इनसे हमको बच के रहना है। तो देखिए त्राण मिलना है, ये शत्रु हमारे अंदर है, इनसे हमको रिलीफ मिलना है। मॉडर्न साइकोलॉजी की तरफ आए तो वो तो शास्त्र पढ़ के नहीं कर रहे हैं, वो मॉडर्न साइकोलॉजी, उसमें देखा जाएगा बहुत सारे चीज कहा जाता है विक्टिमहुड, डिनायल एटसेट्रा, ऐसे ऐसे चीज़ों को। तो ये डिनायल एक चीज़ है जिसमें हम हमारे अंदर जो ये अलग अलग काम, क्रोध, लोभ, मोह, द्वेष, राग, ये सब जो है इसको हम मानते नहीं है, इसी को डिनायल कहते हैं। जब इसी को मानते नहीं है, भाई हम मान ही नहीं रहे, हम किसी के किसी मुहूर्त में, मैं बहुत उदार हूँ वैसे, लेकिन एक मुहूर्त में मैं ईर्ष्या भाव से मेरे अंदर प्रकट हुआ और मैं उस तरह से कोई आचरण किया।
लेकिन वस्तु तो मैं तो बड़ा उदार इंसान मानते हैं, सब लोग मुझे उदार मानते हैं, तो मैं मान नहीं रहा हूं कि उस वक्त मेरे में ईर्ष्या भाव आ गया, तो इसको डिनायल हो गया। तो ऐसे डिनायल डिनायल हुआ तो तुरंत उस, उसका कहीं ना कहीं वो प्रोजेक्ट होगा, माने कहीं ना कहीं हम प्रकट करेंगे, किसी और के पास ऊपर गुस्सा अपना थोकेंगे। तो ऐसी चीजें होती है, डिनायल, प्रोजेक्शन, ये सब मॉडर्न साइकोलॉजी में आती है। इसी तरह से अलसता, हम अलस है, काम करने से भागते हैं, कामचोर है, अलस है। तो इसी तरह से अज्ञानी है, ज्ञान से इग्नोरेंस, हम ज्ञान से भागते हैं। ज्ञान आएगा लेकिन वो बड़ा अभी मन को, मगज को लगाना पड़ेगा, हार्ड वर्क, ब्रेन का कॉग्निटिव वर्क है, तो उससे भागते हैं, अलस हो जाते हैं। ये जो मन का अलसता, इससे आता है अज्ञान। ये सारा जो चीज है ये सब शत्रु है, हमारे अंदर के शत्रु है। और इन शत्रु से राहत मिलाना ही, राहत देना ही आरती का प्रधान लक्ष्य है। तो स्टैमीफ़्लेक्स आरती जब हम कर रहे हैं हमारी साधना पद्धति के अंदर, कर्मयोग फॉर ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का ये जो फिट फॉर लाइफ प्रोग्राम है, इसके अंदर जो सात, इसके अंदर जो अलग अलग पहलू हैं, इसमें स्टैमीफ़्लेक्स आरती इसीलिए इतनी अहम भूमिका दिया जाता है इसको, क्योंकि ये हमें हमारे अंदर छुपा हुआ जो शत्रु है उसके साथ लड़ने के लिए और उससे राहत दिलाने के लिए, उससे त्राण, उससे बचाने के लिए हम इसको अनुशीलन करते हैं। तो आज के लिए इतना ही। फिर से अगले सत्र पे आपके साथ मुलाकात होगा, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार।